नमस्कार दोस्तों मेरे नामे दरपन और आप देख रहें रैबिन 24 नियूज दोस्तों अब तस्वीर इस समय देख सकते हैं 16 साल की कनिका की 14 साल की कनिका जो की बता रहे हैं कि करनाल के ही जाटो गेट में रहती थी और बता रहे हैं कि बंदरों का आतंक इतना जादा बढ़ रहा है कि जो बच्चे है अब उनकी भी जान जो है वो जानी शुरू हो गई है और ऐसे में आप देख सकते हैं कनिका 14 साल की जो की छत पर थी और अचानक से उसके उपर बंदर जो है वो कहीं न कहीं पीछे पड़ जाता है या हमला कर करते हैं जिसके बाद च्जट से गुरिया हैं विडिक जाती है और फिलाल आप देख सकते यहां कलप ना चावल के म्रिच्री हाőस में सभी परी जन यहां पॉँचे हूए और यहीं पर लाए गया आप देख सकते है जो गुरिया है उसका भाई है यहां पर क्या नाम है पीछे बंदर पढ़ गया था अचानक से बता रहे हैं वह तो ऊपर थी पता नहीं क्या हुआ क्योंकि उपर से उसने लोग कर रहा था गेट को जो हुआ किसी ने देखानी पर वह बाद किसी ने लेक्षा से नीचे गिरने के वाज़ाई तो मतलब की हॉस्पिटल लेकर गए हाँ जी फिर हॉस्पिटल दो मिट में यहाँ पोज़ गे थे फिर उसके बाद पर थोड़ दे में उन्हें जो आप देदे कहरें ने इनकी रस्ते में जो वह तो हो गया था आप पर उनकी ब्लडिंग होई नहीं ना खून अंदर ही रह गया था खून निकला निकला नहीं यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यह भाई है और बड़ा भाई है और आप देख सकते हैं यह भाई ने अपना देखा जब उसकी बेहन नीचे की और गिर जाती है अभी हलाकी जानकारी के नुसार बता दे तो बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर मौके पर जिन से हमारी बात ह गया था अचानक से और उसके बाद जो है वो कनी का डर जाती है डरने के बाद वो नीचे जो है वो अचानक से गिरती है जब परिवार वालों को पता लगता है वहाँ पर कुछ लोग बंदर जो है चिल लाते हैं और फिर जाकर जो है उसे हस्पिताल लाया जाता है लेकिन बत से आजाते हैं अच्छा बच्ची थी अकेले घबरा गई और डर गई एकदम से उसका पैर फिसल गया हाँ च्छत पही थी तुम्हों एकदम से ड़के पैर फिसल गया उसका नीचे आ गई बंद्रों ने टैक करें काफी इलाके में बहुत बंदर है बंदर है इतने जाद नगर निगम जो है उसका ध्यान नहीं है इसके ऊपर यानि इस तरह से काफी लोगों के पीछे बढ़ जाते हैं वहां तो सट डेली का है काम अब यह है कि यह हाथसा पहले भी हमारे प्रोस में एक हो चुका है उनको भी लगी कब बैसे बंदर ने जफ्टर मारा तो गिर ग नियुका निगर गया चलें के सब्सक्राइब को यह शाड़ा और जाते हैं पर से कोई अंदर से यह ते यह ते मतलब वह सब्सक्राइब कर दिआ निए-जवाब ने जवाब देउ जवाब लेगा थे अध्यारा के बाद मियंगा लिए तो अभी बताया नहीं है वो तर सब्सक्राइब देख रहे हैं यहां पर जो यह मोके पर है यह ताउं है और इनों ने बताया और साथ में जो है यह देख सकते हैं कनिका का भाई यहां पर है बहुत ही दुखत खबर है यह और दोस्तों हम आपसे यही कहना चाहेंगे अपने बच्चों का ख्याल रखी को कि गर्मी के छुटियां चल रही है बच्चे खेलते हैं कूटते हैं आसपास कोई जानवर हो चाहे कोई भी ऐसा हो आप देख सकते हैं बंदर जो है उनकी पहले भी लगातार इस तरीके से बहुत शिकायते जरूर आती हैं कि यह लोगों को काफी ज़्यादा परेशान करते हैं लोग काफी ज़्यादा दुखी हैं नगर निगम की बात करें तो वहां पर भी उनका कोई ध्यान नहीं है क्योंकि जो बंदर हैं वो कही ना कहीं जो है खुले में घुम रहे हैं और किसी के उपर भी अचानक अटैक कर देते हैं और इस तरीके से यहाँ पर जो ताओं है उनसे बात हुई उन्होंने बताया कि बंदर जो है वो उसने बच्ची पर अचानक अटैक किया और उसके बाद जाकर जो है बच्च सकते हैं कि परिवार पर क्या बीतरी होगी एक भाई और एक बहन और छोटा सा परिवार खुशाल परिवार अचानक से जो है मातम के माहल में बदल जाता है अभी फिलाल इतना जरूर कहना चाहेंगे कि इस तरह के जो जानवर है उनके उपर जो है उन्हें कंट्रोल करने के लिए जो है सरकार को जरूर कुछ न कुछ करना चाहिए क्योंकि जो बंदर है वो खड़े-खड़े बच्चों पर अटैक कर चुके हैं पहले भी कहीं बार आपको दिखा जो है इनके लिए कोई भी ऐसी जगा जो है वो हो सकती है लेकिन खुले में ऐसे घुमने से बंदर जो है वो कहीं ना कहीं जो है लोगों पर अटैक ही करते हैं लोगों को नुकसान ही पहुचाते हैं आप सभी सिन्वेधन वीडियो को जादस जादा शेयर जरूर करें फिलाल बच्ची का शव यहां लाया गया है पोस्माटम के बाद जल्दी ही जो शव है वो परिवार को सौप दिया जाएगा फिलाल हम यही कहना चाहेंगे परिवार जो है वो इस दुख से जरूर उबर अब परिवार देख सकते हैं अंदर की और जाता हुआ यहां पर नज़र आ रहा है शव अभी अंदर रखा गया है यहां पर और यहां से शव जो है अभी पोस्माटम जो आगे की कारवाई है वो फिलाल की जाएगे और उसके बाद जो शव है वो परिवार को सोपा आप सभी से में वीडियो को शेयर करें फिल जुड़ेंगा पिडियो 24 के ओपर दब तक के लिए